जो लोग डॉक्टर अम्बेटकर का नाम लेते थे वो आज आली शान महलों में रह रहे हैं और जुनों ने उनके किताबों को एक किया वो आज ऐसे तूटे-पूटे घर में रहे हैं अरे मैं आपकी तारीव करता तो मुझे आज एसोसी एक प्रोफेसर बना देते लेकिन मुझे पता है कि आप से अगर इतनी मदद ले लूँगा तो वही बोलना पड़ेगा जो इस मंच से मजबूरी में बोलना पड़ता है इतलिए सच बोलू तोनिया में इंसान एक तरह से पड़ा होते हैं यहां कोई मुख से पड़ा हो रहा है कोई भुजाओं से पड़ा हो रहा है कोई जंगे से पड़ा हो रहे है तोनिया चाद पर जा रही है और आप गायगोबर गौमत में बिज्ञान धुड़ रहे हैं वो बेच रहे हैं भा हवाई चपल वालों को जहाज में जलाएंगे, जहाज बिद्दया, एरोकलेन बिद्दया, रेलवे बिद्दया, सरकारी नोकरी माइनस 1% बची है, आपका रिजरेशन कहां बचा है, यह अमबेटकर के सपनों का भारत है क्या, मेरी चोच के पानी से जंगल की आग नहीं बु डॉक्तर रिम्बेटकर स्मृति सेमिनार और इसके आयोज़क धम घूमी अलीगड़ और समता सैनिक दल अलीगड़ के सभी आयोज़कों का भार सम्मानित मंज आज अलीगड़ महुत्सों के इस प्रंगड में डॉक्तर रिम्बेटकर स्मृति सेमिनार का युज़न और इसके शुरुवात में एक गीत का आना कि शोशित मानोता का प्यार खोया हुआ तेरा अधिकार बाबा भीम की बदवलत मिला तुझे मुझे लगता है कि इस तरह की आत्म स्विकृति हमारे पूर्व के वक्ताओं ने भी यहाँ पर रखी कि आज जो कुछ भी है हम उसमें हमारे पूर्खों की एक बहुत बड़ी भूमिका है और इस भूमिका के साथ आज का जो विशे इस पूरे आयोजन का रखा गया है कि डॉक्तिर अंबेद करके सपनों का जो भारत है सामाजिक न्याय का जो भारत है उसे कैसे बनाया जाए और उसमें बुद्धजीवियों की क्या भूमिका हो सकती है इस बात में हमें अपनी बात कहनी है और आपने मुझे बुलाने का जो खिम भी उठाया है तो मैं पूरे भरोसे पर खरा उतरूँ गयोंकि ना तो अभी मैं किसी पार्टी का बिढ़ायक हूँ न सांसदू और न मुझे आपका वोट चाहिए यह एक वैचारी का योजन है क्योंकि आपने डॉक्टर अंबेटकर से लेकर के तदागत बुद्ध का नाम लिया है यहां से सच बोलना बहुत ज़रूरी है और आपके विशे पर पहली मेरी बात यही है कि बुद्ध जीवियों की आज सबसे बड़ी भूमिका क्या है पहली बात तो यह कि मैं अपने को कोई बुद्ध जीवी नहीं मान रहा अभी तो उन सीख रहे मैं उस जमीन पर हूँ जहां अभी आज अलिगर में हम अनंत्राव अकेला साब से मिलकर आए और मानिवर कांशीराम का संग्रह लेकर आए कि डॉक्टर अंबेटकर ने जितना जो बात कही थी मानिवर कांशीराम ने डॉक्टर अंबेटकर ने किताबों को जोड़ा मैंने लोगों को जोड़ा है उनके साथी से ये उर्जा लेकर आया उनका घर देख करके आया जिस घर में वो रह रहे है और उनकी पीडा भी सुनकर करके आया जो लोग डॉक्टर रम्बेटकर का नाम लेते थे वो आज आली शान महलों में रह रहे हैं और जुन्हों ने उनके किताबों को एक किया वो आज ऐसे तूटे-पूटे घर में रह रहे हैं इसलिए जरूरत इस बात की है कि आप कहीं उस रास्ते तो नहीं जा रहे कि जैसे देवी देवता का नाम लेकर के राजनीत हो माला पहनाया जाए आप वहाँ को डॉक्टर रम्बेटकर को रख देंगे तो धागत बुद्ध को रख देंगे तो हमारे जैसे लोग उसके खिलाब खड़े होंगे पहली बात और उस समय उन्होंने कहा तब बुद्ध जीवियों की भूमिका मैं कोट करते हुए डॉक्टर रम्बेटकर को ये बात कह रहा हूँ 1956 में डॉक्टर रम्बेटकर ने एक वाग की कहा सभागार में कि मुझे पढ़े लिखे लोगों ने धोखा दिया है और वो धोखा क्या था वो हमारे जैसे लोगों ने धोखा दिया हम उन्हें धोखा दे रहे हैं मैं अपने को शामिल करके ये बात बोल रहा हूँ हम माहौल बदला है तो डॉक्टर अम्बेटकर के बिना आप किसी का काम नहीं चल पा रहा है सब नाम ले रहे हैं डॉक्टर अम्बेटकर का और वो लोग भी नाम ले रहे हैं जो अपना सारा काम डॉक्टर अम्बेटकर के खिलास कर रहे हैं इस खत्रे से बचना जरूरी है मैं कोट पढ़ रहा हूँ 1940 में किताब का नाम है पाकिस्तान और दे पाटिशन आफ इंडिया डॉक्टर अंबेट कर क्या लेख रहें आप सुनिये अगर हिंदू राज हकीकत बनता है तब वो इस मुल्क के लिए सबसे बड़ा अभिशाप होगा हिंदू कुछ भी कहें हिंदू राश्ट, हिंदू धर्म, समानता, स्वतंतरता और बंधुत के लिए खत्रा है उस आधार पर वह लोगतंतर से मेल नहीं खाता है हिंदू राज को किसी भी कीमत पर रोका जाना चाहिए ड़क्टर बीर आरंबेट कर कह रहा है इसलिए मैं इस मंच का इस्तेमाल केवल अपने विशे के लिए कर रहा हूँ आपने मुझे विशे दिया है कि बुद्धिजीवियों की भूमिका क्या होगी तो बुद्धिजीवियों की भूमिका ये होगी कि आँख में आँख डाल करके वह सच कहा जाए जो वक्त में कहने पर जेल में भेजा जा रहा है दूसरी बात ड़क्टर अंबेटकर के सपनों का भारत कैसे बनेगा आप ये कहेंगे कि हमने उनकी मूर्ती बनवा दी उनका आवास जो पुराना आवास था उसको बना दिया हम आपको धन्यवाद कहेंगे फिर आपसे पूछेंगे कि ड़क्टर अंबेटकर के सपनों के भारत में क्या था आप कहरें सिक्षा थी तमाम नेता लोग है मैं किसी का नाम नहीं लूँगा बुद्ध जी भी इशारों में बात करता है हम किसी व्यक्ति और नेता को इतना महत्व क्यों थे कि उसका नाम लेने के जरूरत पड़े अब मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूँ ड़क्टर अंबेटकर बिरसा फूले पेरियार यहां से लेकर तथागत बुद्ध तर सबसे महत्व लड़ाई कौन सी थी सिक्षा की आपने भी कहा सिक्षा की लड़ाई अगर सबसे महत्व है और सिक्षा के लिए सारा काम हो रहा है तो एक बात बताईए इस देश में जब स्कूल, कॉलेज और विश्व विद्याले के लिए अंदोलन होना चाहिए तो मंदर मस्जिद के लिए अंदोलन हो रहा है अंबिटर के सपनों का भारता है कितने नए विश्व विद्याले और स्कूल बने मैं विशुद्याले में पढ़ा रहा हूँ दिल्ले विशुद्याले में आज तक भी टंपरेरी प्रोफेसर हूँ और मुझे इस बात के चिंता नहीं है कि सच बोलने पर आप मुझे क्या करेंगे अरे मैं आपकी तारीव करता तो मुझे आज आप एसोसियेट प्रोफेसर बना देते लेकिन मुझे पता है कि आप से अगर इतनी मदद ले लूँगा तो वही बोलना पड़ेगा जो इस मन से मजबूरी में बोलना पड़ता है इसलिए सच बोलूगा अब मैं आपको तख दे रहा हूँ पहली चुनवती आज के नौजवानों की नई सिक्षा नेती बनाई गई है मतीन क्लाज उसके बता रहा हूँ पहला स्कूल जो पर हर एक गाओं के पास स्कूल बनाए गए थे उन स्कूलों को अगर तीन हजार से कम विद्यारती है तो उन्हें मर्जर या क्लोजर की पॉलिसी के तख बंद किया जाएगा और गाओं में मेटा स्कूल बनाए जाएगे बताएए यह सिक्षा क्रांती है दूसरी बाद 45,000 डिगरी कॉलेज इस समय इस देश में आज है नई सिक्षा नीती 2020 कह रही है कि 20 साल में 45,000 डिगरी कॉलेज को क्लोजर और मर्जर के जरिये 15,000 डिगरी कॉलेज पर लाया जाएगा उनके तीन ग्रेड बनाए जाएगे इस देश में वाड बेवस्था बनाई गई थी दोनिया में इंसान में कोई भेद नहीं यहाँ पर इंसान और वो भी कैसे इंसान दोनिया में इंसान एक तरह से पएदा होते हैं यहाँ कोई मुख से पएदा हो रहा है कोई भुजाओं से पएदा हो रहा है कोई जंगे से पएदा हो रहा है दोनिया चाड पर जा रही है और आप गायगोपर गौमुत में बिज्ञान भूड रहे हैं ये अमबेटकर के सपनों का भारत है क्या आप से मैं पूछ रहा हूँ ये अमबेटकर के सपनों का भारत है क्या ये बुद्धा थूले पेरियार के सपनों का भारत है क्या नई सिक्षानीति में क्या लिखा गया है क्लास बढ़के बता रहा हूँ उन सब में graded autonomy दी गई है उसका आसान भाषा हम समझे graded autonomy का मतलब है तीन grade के universities आपके देश में चलेंगे degree college से लेके universities C grade के university जैसे government fund देगी और उसमें government fund देगी लेकिन कोई भी skill development का कोई program नहीं चलेगा और उस institute के उपर ये pressure रहेगा कि वो अगले NAC national academic assurance जो committee है उसके NAC के report के पहले वो grade को modify करके B grade में जाए B grade में जो syllabus जोग दिया जाएगा वो आधा government पैसा देगी और आधा institute को अपने इंजनेरेट करना होगा और A grade की इंवस्टी वो इंवस्टी होगी जिसको एक भी रुपया सरकार नहीं देगी self finance courses चलेंगे और graduate autonomy और board of governors के जलिए उनका पूरा काम चलेगा अब मैं आपसे सवाल पूछता हूँ जहाँ सबसे कम skill और सबसे कम पैसा रहेगा वहाँ क्या दलित पिषडे आदिवासी पढ़ने जाएंगे आपके घर के बच्चे पढ़ने जाएंगे आपके घर के बच्चे वहाँ जा पाएंगे और जहां फीस अगर एक लाख रुपय हो जाई तो वहाँ कितने दलित पिषडे आदिवासी जाएंगे नई सिक्षा नीत के नाम पर इस ऐससे स्कूल से लेकर के विशुविध्यालीों तक अम्बानी और अडानी के हाथों बेच दिया गया है क्या ये अम्बेटगर के सपनों का भारत है क्या और ये बात आप कहले हैं कि हमने क्रांटी कर दी किस बाग की करांती, कितने नए स्कूल खुले, कितने नए, अब अब तीसरी बाद, इस देश में मैं दिल्ली में रहता हूँ, अशोता, गलगोटिया, और M.T. इंवस्टी, लवली प्रोफेशनल इंवस्टी खुली है, वो सारी प्राइवेट इंवस्टी है, किसी एक में र रिजर्वेशन लागू है क्या? नहीं है ना? रिजर्वेशन, अभी मुख्यमंतरी जी, पूर मुख्यमंतरी जी बोल रहे थे, एक समय जब रिजर्वेशन लागू हुआ, तो 50-60% गौर्णमेंट जॉब हुआ करती थी, तब आपको आरक्षण का लाब मिलता था, आज क् बेच रहे हैं, भारत को मैं चैन से कैसे सोजाओं, सौगंद मुझे इस में ठीकी मादेश नहीं बिखने दूँगा, और हो क्या रहा है? सिक्षा बिख गई है, हवाई चपल वालों को जहाज में जलाएंगे, जहाज बिख गया, एरोपलेन बिख गया, रेलवे बिख गया सरकारी नौकरी माइनस वन परसंट बची है, आपका रिजर्वेशन कहां बचा है, यह अमबेटकर के सपनों का भारत है क्या? यह मेरा सवाल है आप से, तीसरी बार, जो सिक्षा और रोजगार दो बात हमने कर लिया, अब आईए स्वास्त पर, इस देश में खासी जुखा नजला से कोई मर जाए, तो यह राष्ट किस बात का राष्ट है? डॉक्टर अंबेटकर ने 26 नौवंबर 1999 को सम्विधान सभा की आखरी बैठक में यह बात कही थी, कि इस देश में सब को राजनितिक बराबरी दे दी गई, हमने एक व्यक्ति एक बोट का अधिकार दे दि आज उस सम्विधान के आधार पर आपको क्या मिला? रिजर्वेशन, आपको क्या मिला? 90 के बाद तो पहली बार आपके हार एजूकेशन में रिजर्वेशन लाग हुआ, 1997 में सिर्यूल कास्ट और सिर्यूल ट्राइव को हार एजूकेशन में रिजर्वेशन मिला, 2006 में कि दूसरी अंशन्शा लागू होने के बार हार एजुकेशन में OBC को रिजर्वेशन मिला और 2018 तक आते आते आप से दलित पिछड़े आदिवासी हार एजुकेशन में बगास ने हुए और आप में 13 पॉइंट रोश्टर लिया या 13 पॉइंट रोश्टर के आम बिटकर के दूकट है आपके सामने इस देश में पिछली बार 2 अप्रायल 2018 को इस देश के दलित पिछड़े आदिवासी पसमांदा लोग मुठी बाद करके इस देश की सड़कों पर क्यों उतरे थे क्योंकि उनके SCHT Attrocity Prevention Act से छड़खानी की गई थी तब आप सड़कों पर उतर कर उनको जुकने को मजबूर किये दूसरी बार 13 पॉइंट रोश्टर इसलिए लाया गया था 2005 मार्च 2018 को पहली बार मैंने RTI लगाई है एक जनवरी 2020 तक इस देश में जो डेटा है मोग में डेटा आपके सामने रखना हो वो दिजीवी का मतलब केवल भाव भाशन देना नह उसके बाद इस देश में नई सिक्षा नीती आ गए पहली बाद तो यह समझेगा कि अब पूरी प्राइवेट सिक्षा अब प्राइवेट हातों चली जाएगे निव एजुकेशन पॉलिसी करती है 40% सिल्बस अब ऑनलाइन मोड में चलेंगे कितने घरों की पच्चे ऐसे हैं जो वो अपने बच्चों को मुबाइल और लेप्टाप दे सकते एक मुख्याती थी जी का भाशन चलाना था कितना मुश्किल होई मेरी अपनी क्लास में 50 विद्यारती पढ़ते हैं और आनलाइन में आज 25 विद्यारती बाहर हैं मैं दावेस करता हूँ वो 25 विद्यार है 90 97.6% OBC प्रोफेसर की पोश्ट खाली है 95% शिडूल ट्राइव की प्रोफेसर की पोश्ट खाली है और 93.8% शिडूल काश्ट प्रोफेसर की पोश्ट खाली है डॉक्टर अंबेटकर के सपनों का भारत का मतलब यह है कि 85% दलिक पिछड़े आदिवासी पस्मांदा के 85% प्रोफेसर होने चाहिए 85% डॉक्टर होने चाहिए 85% इंजीनियर होने चाहिए और आप क्या बना रहे हैं इसरा मुद्दा स्वास्त का राष्ट बनने का मतलब क्या था राष्टवाद का सर्टिफिकेट आज वो लोग बाट रहे हैं जिन्होंने अंग्रेजों से माफिय मांग करके कहा था कि हमको पंचन दीजी हम आपकी मदद करेंगे और वो लोग आज कह रहे हैं उन लोगों को सिखा रहे हैं जिनके पुर्खों के हाथों ने इस देश और दुनिया को रहने लायक बनाया हम क्रम कमेरा जाती के लोग हैं कुर्मी, कुरी, लुहार, नाई, मोची, मला, निशाब और तमाम वो जातियां जिन्होंने हाथ से श्रम करके इस दुनिया को रहने लायक बनाया है इस राष्ट को बनाया है बेरसा मुंडा, जैपाल सिंग मुंडा, अब्दुलकयो मंसारी, आसें बिहारी नरायन गुरू, ईवी रामा स्वामी नायकर पिरियार जोतिबा फूले, सावित्री बाई फूले और वहाँ से लेकर के शाहू जी से होते हुए डॉक्टर रम्बेट कर, डॉक्टर लोहिया, मंडल और कांशी राम इन लोगों की वरासत ने जिस राष्ट को बनाया आज कोई और आ की हमसे कहता है कि पहले कागज दिखाओ कि तुम इस देश के नागरिक हो की नहीं नागरिकता इस देश के सब के बड़ी जिम्यदारी है आपके अपने जिले में भी एक मंदिर के नाम पर दंगा खराने वाले लोगों को पहचानिएगा और उन संगठनों को पहचानिएगा जो धर्म के नाम पर है उनसे पूछिए कि आपके सिक्षा रोजगार के लिए कितना अंदोलन किये कितना अंदोलन हुआ आपके सिक्षा रोजगार के लिए मविश्यो द्याले से उसलिए सच बोल रहा हूँ आखरी बाद स्वास्त विवस्ता उस राष्ट की सबसे बड़ी जरूवत थी ना पहले के जमाने में कहा जाता था कि तीन चीजें एक जिंदगी की सबसे बड़ी जरूवत है रोटी, कपड़ा, मकान इंसान होने की सबसे बड़ी जरूवत क्या है हमारे पुर्खों ने आत्मसम्मान अंदोलन चलाया पेरियार इवी रामस्वामी नायकर ने सल्फ डिग्निटी मूवमेंट चलाया उसके बाद डॉक्टर अंबेटकर ने कहा आत्मसम्मान से जीना जिंदगे लंबी नहीं बड़ी होनी चाहिए और ऐसे पुर्खों के बारिसों को कहा जा रहा है कि अपने आत्मसम्मान से सम्हता कर लो क्योंकि हमने डॉक्टर नम बेटकर की लंबी सी मूर्ती बना दिया और उसमे माला चड़ा रहे स्वास्त वेबस्ता आखरी बात कहे करके आपसे विदालूँगा कोरोना आया दुनिया जब कोविड से लड़ रही थी हमारे आँक आ जा रहा था गोबर्द ले लो गोमुत्र पी लो कोरोना दूर हो जाएगा मैं एक सवाल पूछता हूँ आप जिस धर्म की किताबों के नाम पर नफरत फलाते हैं आप जाएए और अमेरिका में बोलिए कि हमारे आप कुछ लोग ये बात कहते हैं कि महाभारत काल में इंटरनेट था हम नाली के जैस से चाय बनाते थे दुनिया जब विज्ञान और चेतना की बात कर रही आप अपनी प्रढ़ियों को मुर्ख बना रहे हैं आप उन्हें धर्म के नाम पर 20, 25, 30 साल पीछे ले जा रहे हैं अमेरिका में जाकर इस देश के प्रधान मंत्री कहते हैं कि हम युद्ध के नहीं बुद्ध के देश हैं और यहां भारत में आकर के बुद्ध के खिलाब युद्ध छेड़े हुए हैं हमें वह बात सच कहली होगी और उस समय जो दुनिया में क्या हो रहा था दुनिया कोविट से लड़ रही थी आपके सामने जो दूसरा सबसे बड़ा खत्रा है वह इशारा करके जा रहा हूँ आपके सारे पब्लिक फंडेट एजूकेशन पब्लिक फंडेट सेक्टर अंबानी और अडानी जो दोस्ट चुनाव लड़वाते हैं ना उनके हाथों बेच दिया गया है आपके हाथ में कुछ बचा नहीं है और वही बेचने के लिए आज कहा जा रहा है कि हम मौदरी करर करने इस देश में यहां कमों के मंतरी दिल्ली में परचार कराता है जिसके जेब में पैसा है वो अपना परचार कराते जाओ कोविड आया लाशे किस राज्य के नदी में तेहरी थी कौन सा धर्म इजाज़त देता है कि दफना दो अपने लोगों को और आखरी सवाल अगर सरकारी छेत्र के विश्व विद्याले बेचे जाते हैं तो क्या कहा जाता है प्रोडक्टिव नहीं है एर्पोर्ट क्यों बेचा जा रहा है प्रोडक्टिविटी नहीं है सरकारी संस्थान घाटे में है भेल बेच रहे हैं, रेल बेच रहे हैं, एरपोर्ट बेच रहे हैं, LIC बेच रहे हैं, बैंक बेच रहे हैं, बैंक वालों ने हर्ताल किया था न, ये सारा कुछ बेच रहे हैं, क्या कहा कर, प्रोडक्टिविटी नहीं है, राष्ट ये घाटे में जा रहा है, दो सवाल, कोर कैसे बचा रहा था और दूसरा सवाल अगर यह सारी चीजे घाटे में हैं तो यह अंबानी और अदानी उसे खरीद क्यों है यह सवाल है मेरा आप से आप जिसको कह रहे हैं यह घाटे में है इसको बेच देना चाहिए तो यह जो उंद्योग पती जो मुनाफा कमाने के लिए आपके सर का बाल तक बेच दे वो एक घाटे वाली कमपनी खरीदेगा क्या हमारे पुर्खों ने इस देश को बनाया है आज मैं आपसे आखरी बात कह करके जा रहा हूँ आज सबसे बड़ा धोखा और सबसे बड़ा खत्रा इस देश के नौजवानों को है जिनकी पिढ़ी को धर्न के नाम पर अंधा बना दिया गया है स्कूल, कॉलेज और विश्विद्याले जाने के नाम पर वो बुली है बना कर के सो मुसलिम महिलाओं को आल लाइन निलाम कर रहे हैं, वो अठारो और बीस साल के बच्चे हैं, आपकी पिढ़ियां बरबाद कर दी गई हैं और आपसे का जा रहा है कि हम गखरम बेटकर की बज़े से यहां बेटे हैं, मैं कहके जा रहा हूँ जो आपके सिक्षा और प्रोफेसर बने हैं, किसी के बोट मांगर नहीं बने, तब तक समझते थे कि हमारे पुर्के, हमारे घर परिवार वाले मेहनत करके अलाब आप अब इनुश्टी पढ़ाएं और अलाब इनुश्टी टॉप किया, दिल्ली इनुश्टी में जाके प्रोफेसर बने, तब तक यह समझते थे, कि हम अपनी काबिलियस से बने हैं, लेकिन बाद में यह समझ में आया, जब हमने अपने पुर्कों को पढ़ा, कि अगर इस देश में भारत का समविधान और मंडल कमिशन नहीं होता, तो मैं कभी यहां नहीं होता, और आपके सामने खड़ा नहीं होता, तो जिस सीधी से चल कर मैं आया हूँ, वो सीधी मेरी आखों के सामने तोड़ी जा रही है, और मंच परा करके मैं आपसे तालियां बज़ाने के लिए वो बात कहूँ, कि सब लोग खुश हो जाएं, और कल को मुझे वाइस चैंसलर बना दे, वो वाइस चैंसलर नहीं किस काम क है, कि कल वापस जा कि जब मेरे लोग मुझे से पूचेंगे, मेरी नौकरी बरबाद हो गई, सिक्षा बरबाद हो गई, रोजगार बरबाद हो गया, तुम उन लोगों के साथ बैट करके कह रहे थे, जै घीम, जै मंदा, ये सबसे बड़ा खतरा है, उन लोगों को पहचा जो आपके वहचारिक दुश्मन है, मैं OBC समाज से आता हूँ, मैं OBC समाज को इक शिकायत करता हूँ, इस देश में जोतिबा फूले माली जाती से आते थे, OBC ते, डॉक्टर अंबेटकर ने अपना तीसरा गुरू बनाया थे, शाहुजी महाराज OBC जाती के थे, पेरिया से कहें कि मैंने आदी हिंदू सभा बनाया है, इसके मंबर्शिप लेलो, तो ब्रामणों ने कहा हम हिंदू थोड़े हैं, हम तो आ रहे हैं, तब चौरसिया साथ खड़े हुए, और उन्हों ने वो पर्चा फार के कहा, जब तुम हिंदू, हम तो ये समझते थे, दोनों ए सतरा ये है कि उन लोगों को परने नी दिया गया, पनवारी घरों में रसी उद्याल सिंग चौरसिया का नाम नहीं है, मेरे अपने यादो घरों में पेरियार ललाई सिंग यादो का नाम नहीं है, पेरियार ललाई सिंग यादो ने क्या कहा था, मां उनकी बात कहके रहा बलिदान न सिंगता होते सुना बकरे बलिवेदी पर लाए गए न काटे तेरे पादब गए सीधों पर आरे चलाए गए विशधारी को दूध पिलाया गया विशहीन सदा तड़ पाए गए ये काता पेरियार ललाई सिंग्या दोले और जब तृवेडी संग बना 1930 में बिहा ब्रह्मण भंगी एक समान जिसमें समता की चाह नहीं वह पढ़िया इंसान नहीं समता बिना समाज नहीं बिन समाज जनराज नहीं जो जमीन को जोते बोए वो जमीन का मालिक होए सबको सिक्षा सबको काम वरना होगी नीद हराम हमारे डक्टर दलुहिया ने कहा सो में धन धर्ती और राज़पाट में 90 भाग हमारा है 10 का शाशन 90 पर नहीं चलेगा नहीं चलेगा जो जमीन को जोते बए वो जमीन का मालिक होए और राश्पती हो या भंगी की संतान सबको सिक्षा एक समान सबको सिक्षा सबको काम वरना होगी नीध हराम और सबको सिक्षा दे न सके जो वो सरकार निकम्मी है और जो सरकार निकम्मी है वो सरकार बदलनी है आप नेताओं के गुलाम बन गए इसलिए क्योंकि आप एक जुट नहीं रहे अचानक कोई नेता आके कहता है कि आप चलो हिंदू धरम खत्रे में है अरे उससे रोग के पूछिए हमारा स्कूल और विश्व ध्याले खत्रे में है तब तुम क्यों नहीं आए मेरी नौकरी कोरुना में चली गई तब तुम क्यों नहीं आए हमारी अर्थ पर उस्था डूब गई तब तुम क्यों नहीं आए और 55% हिंदू तब बनाते हो जब मुसल्मानों के खिलाफ ढंगा करना होता है और उसके बाद दलit महिला थी सुनिए दलit महिला थी उत्तराखन्ड में खाना बना कर स्कूल के बच्चों को खिलाती थी और दलit महिला की जाती देखकर समण बच्चों ने कहा हम खाना नहीं खाएंगे तब हिंदु धरम खत्रे में क्यों नहीं आया ये मेरा सवाल है उस महिला की जाती देखते हो क्योंकि वो दलित है इसलिए हम खाएंगे ने पूछिए उन लोगों से 2 अप्राइल के भारत बंद के दिन वो लोग कहां थे जो केंदर से लेकर कि राज में सत्ता में बैठे थे और दलित सीटों पर चुन करके गए थे पूछिए उन लोगों से 13 पॉइंट रोश्टर आया तो वो कहां थे पूछिए उन लोगों से नई सिक्षा नीत के नाम पर जब सब बेचा जा रहा है और आज आप कहरो पाकिस्तान कबिस्तान इस देश में हिंदो मुस्लिम की याँ तब लगाई जाएगी जब दलित पिछड़े आदिवासी बच्चे अपनी सिक्षा, रोजगार और स्वास की बात करेंगे आज इस देश में एक दलित को राष्टपती बना दिया गया और हाथ रस्में बेटी को पेट्रोल डालके जला दिया तब उस राष्टपती की क्यों जे यवान खोली यह सच पूछना जरूरी है और आपने मुझे आमंत्रित करने का जोखिम लिया था मैं अपना काम करके जा रहाए आपने ये बात जो कही थी ऐसे मंचों पर आप हमें नहीं भी बुलाएंगे तब भी भारत के समिदार और मंडल कमिशन ने एक नौकरी दे दी है हम वहाँ गुजारा कर लेंगे हमें आपका वोट नहीं चाहिए लेकिन मैं चाहता हूँ कि इस मंच से घर जाने के बाद ये बहिलाएं और बच्चियां ये नौजवान अपने घर में अपने बाबुजी से पूछें कि दाप तो धरम को बचाने गए थे मेरी सिक्षा, मेरी रोजगार मेरी नौकरी और मेरे देश को बेचने वालों के साथ क्यों खड़े थे ये सवाल आपसे पीड़ियां पूछेंगी मैं जानता हूँ कि मेरी बातों का कोई असर नहीं होगा पता नहीं अगली बार आप बुलाएंगे विकी ने बुलाएंगे लेकिन मैं ये बात कहके जा रहा हूँ जंगल में आग लगी चिड़िया पानी डाल रही थी और कुछ चिड़िया उस पेड़ से उड़ नहीं रही थी कविता लिखी है कि आग लगी इस व्रिक्ष को जलने लागे पात उड़ते क्यों नहीं पक्षियों जब पंख तुम्हारे पास उन पक्षियों का जवाब ध्यान से सुनिएगा फल खाएं इस व्रिक्ष का गंदे की ने पात धरम हमारा यही है जले इसी के साथ आपके लोग आपको छोड़ करके जो चले गए अपनी सत्ता और कुर्सी के लिए बाबा साहब के सबसे अच्छे वारिस सबसे बड़े वारिस ने एक किताब लिखी है उसको पढ़िएगा चमचा यूग उस किताब में कई किस्म के चमचे लिखे हैं 1932 में पूना पैक्ट आज लोग कहते हैं गांधी बनाम गोडसे गोडसे की मुर्ती और गोडसे के नाम पर इस देश में दंगा बाबा साहब ने कहा और ये बात हमें समझनी चीए अपने पूर्खों का क्यावल नाम लेके फोटो पर माला चड़ा रहे है नौजवानियों की पीडी को समझाईए नहीं तो कल को आज रामायर देख रहा है टीवी पर कल राम मंदीर बनवाने चला जाएगा आपका घर लुट जाएगा वहाँ आप खड़े है तब डॉक्टर अंबेट कर रोए थे पुना पैक जब करके आए गांधी को तीन गोलिया मारी थी उन लोगों ने जो आज शाशन कर रहे है वो हमसे कहते है हमारे पुर्खे ने गांधी की जान बचाई है उन्होंने तीन-तीन गोलिया गांधी की सीने में मारी है हम वो लोग है और आखरी बात कहके जा रहा हूँ इस देश में बहस चला रहे है यार ये गांधी बनाम गोडसे आप गांधी के साथ हैं कि गोडसे के साथ हैं मैं कहता हूँ गांधी बनाम गोडसे में हम गांधी की हत्या करने वाले नहीं गांधी का जीवन बचाने वाले डॉक्टर अंबेटकर के साथ है पेरियार ईवी रामा सामी नायकर और गांधी की बहस में हम पेरियार के साथ है भगत सिंग और गांधी की पहस में हम भगत सिंग के साथ हैं हम डक्टर अंबेटकर और गांधी की पहस में गांधी की नहीं डक्टर अंबेटकर के साथ हैं और गांधी और लोहिया की पहस में हम लोहिया के साथ हैं ये हमारी विरासत है आने वाली पिडियां हमसे पूछेंगी साहब कि जब देश लुट रहा था आपके बच्चों का भविश्व बरबाद किया जा रहा था दंगाई बनाया जा रहा था तब आप क्या कर रहे थे वो जो चिडिया जंगल में आग लगी थी न तो चोच से पानी भरके उस आग पर डाल रही थी एक कुरसी से बिक करके हम चमचे हो गए मानेवर साब की बात कर रहा हूं अपनी बात तो कह भी नहीं रहा मानेवर साब ने कहा कि कई किस्म के चमचे हैं उसमें OBC चमचू की भी बात की गई थी कुछ OBC लोग ऐसे भी थे मुक्यमंत्री कुरसी चली गई और घर जब गंगा जल से दुलवाया गया तब उनको समझ आया रहे हम तो अगरा समझने पे पिछड़ा है हमें तो सबका सच कहना है ना एक हाथ में जै भीम जै मंडल और दूसरे हाथ में परशुराम की कटार ये कभी नहीं चलेगा वरना पिढ़ियां आपको माफ नहीं करेंगी बेशड़ू मंदिर परशुराम मंदिर बनवा के बहुजन से सर्वजन करवा के आपके आपने आने वाली पिढ़ियों को जवाब दे पाएंगे आपके विचारों सी लड़ाई है एक तरफ 1925 में बना एक संगठन है जो इस देश को हिंदू राष्ट बनाना चाहता है और एक तरफ 1924 में बना समता सैनिक दल है पूछिए आप कहां खड़े और वो कहां चले गए क्यों नहीं बाबा साब का बनाया हुआ है संगठन 85% लोगों का राज जिनों ने इस देश को हाथ से काम दिया उन्हें लोगों को आज इनवस्टिम बैटकर एनेफस किये जा रहे है कितने लोग संसाद और विधान समाम बैटे थे वो आपके लिए लड़े आखरी बात उस चिड्या की बात करके जा रहा हूँ उस चिड्या से पूरे जंगल के लोग, जंगल के पक्षी मजाख उडाते हुए कहे कि इतनी बड़ी आग लगी है जंगल में देश बेचा जा रहा है, हिंदू राष्ट बनाया जा रहा है अभिया योध्या जाकी है मतुरा कासी बाकी है किया जा रहा है और तुम अपनी चोच से पानी भर रही हो अलिगर के इस तबगार में उपस्तित लोगों आप से यही कहके जा रहा हूँ उस चिडिया का जवाब उसने कहा था कि मुझे पता है कि मेरी चोच की एक बूद पान नई सिक्षानिती में सिक्षा बेच दी प्राइडाइजेशन में रोजगार बेच दिया कोरोना में आपकी जान बेच दी हिंदू हिंदू करके नफरत फलाया गया उस देश में पसमांदा तब के इस लोगों से पूछिए इस देश में नाई जुलाहा मोची मला जो पसमा हुए 300 लोग लिंचिंग में मारे गए 300 में एक भी अपरकाश्ट मुसलिम नहीं है यह कौन है 15% लोग जो पीछे खड़े होकर आग के बच्चों को दंगा कराने भेजते हैं और ग्री मंतरी का बेटा बी-सी-सी-ाई का चेर्मन बनके करोन रूपया कमारा है आग के बेटे और उसके बेटे में यही फर्क है तो वो चिडिया उसने यही बात कहीं थी कि मुझे पता है कि जंगल की आग से मेरी चोच के पानी से जंगल की आग नहीं बुझेगी मगर इस आग का जब इतिहास में लोगा जय भीम, जय मंदल, जय संविधान